नमस्कार दोस्तों नमस्कार दोस्तों पिर देखें आपके शरीर में होने वाले चमतकार फायदें। चलिए जान लेते हैं इसको बनाने का क्या है साई तरीका और क्या क्या चीजों का इस्तिमाल करना है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेना है people आपको बताने वाली होonic यह छोटे बच्चों को भी आप दे सकते हैं मखाना में बहुत ज़दा मात्रा में iron, fiber, magnesium, potassium, zinc बहुत भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो आपके शरीर को बहुत तरीके से portion देता है मखाने अगर आप खा लेते हैं तो इससे आपके शरीर में insulin बना रहता है शुगर की मात्रा कम हो जाती है और धीरे-धीरे जो आपके शुगर आपको हो चुकी है वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी मखाना किबस शुगर की मरीज के लिए नहीं बलकि हार्ट अटाइक जैसे घंबीर बिमारियों के लिए भी हमारे लिए बहुत फायदे मंद है इससे आपका दिल और आपकी पाचन क्रिया दोनों स्वस रहते हैं अगर आपको जोडों में बहुत ज़दा दर्थ रहता है तो मखाने में भरपूर मात्रा में क्याल्शियम होता है जो हमारे जोडों के दर्थ, सूजन, पुराने से पुराना गठिया को एकदम से ठीक करन का जजबा रखता है अगर आपको बहुत ज़दा तनाव रहता है आपको नीन नहीं आती आपको स्ट्रेस बहुत जादा होता है या आपको एंजाइटी बहुत जादा होती है तो ऐसे में मखाने का सेवन आपके सारी तक्वीफों को दूर करेगा आपको रात को सेवन ज़ तो मखाने में anti-oxyn भरपूर मात्रा में होता है, जो आपके पाचन तंत्र को ठीक रखता है, और इसमें estrogen गुन पाया जाता है, जो हमें कब से रहा दिलाता है, और हमारे digestion को, यानि हमारे metabolism को सुधारता है, मखाना, आपके kidney को मजबूत करता है, और आपके kidney को detox करता है, आपके जितने भी शरीव में base toxins जमा हो गए है, उसको ये निकाल कर बहार फैकता है, आपके शरीव को अंदर से साफ करता है, आपके शरीव में अगर cholesterol बहुत ज़दा बढ़ा हुआ है, तो उसको खतम करता है, अगर आपके शरीव में समय से पहले aging आने लगी है, आपके skin बूरी होती जा रही है, या बिल्कुल बेजान हो चुकी है, रंगत नहीं रही उसमें, तो आप notice करेंगे कि जैसे ही आप इस remedy का सेवन करेंगे, तो आपके skin के रंगत बदल जाएगी, आपकी aging slow down हो जाएगी, आपके face फिक अच्छा glow आ जाएगा, ये बहुत ही जादा effective है आपके शरीर के लिए, तो खुद भी इसका सेवन करें और बच्चे को भी करवाएं, अब दूसरा ingredient में इसमें समाल करने वाली हो, khas-kas, khas-kas बहुत ही जादा effective है, khas-kas के बीज में omega 6 fatty acid होता है, protein होता है, fiber का बहुत अच्छा सोत्र है, और साथ में इसमें vitamin B, thiamin और calcium और magnesium पाया जाता है, मतलब ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा आहार माना जाता है, और इसके क्या-क्या फायते हैं, अब वो जान लेते हैं, खas-kas को दर्द निवारक रूप में भी प्रयोग किया जाता है, बहुत सारी दवाईयों में इसका इस्तवाल किया जाता है, ये हमारे mass patient के दर्द को खतम करता है, mass patient के सूजन में अराम देता है, और अगर आपको पुराने से पुराना गठिया है, तो आप notice करेंगी कि वो भी बिल्कुल खतम होता जा रहा है, अगर आपको सांस लेने में तक्रीफ है, आपको बहुत ज़दा कफ बनता है, तो आपकी सारी problem यानि पुराने से पुराना अगर आपको अस्तमा भी है, तो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, इसके सास अगर आपकी त्वच्वा में बहुत ज़दा डलने से आगई है, तो ये आपकी त्वच्वा को भी खुबसूरत बनाएगा, आपकी त्वच्वा में एक नाच्रल नमी प्रदान करेगा, एंटी ऑक्षिन भरपूर मात्रा में होता है, जो आपकी एजिंग को स्लोडाउन करता है, आपकी स्किन में मेललीन के प्रदाक्शन को कम करता है, जिससे आपकी स्किन पर वाइटनिंग एफेक्ट आने लगता है, इसके सास अगर आपको छोटी मोटी समस्या हैं, जैसे बहुत ज़दा प्यास लगना, बुखार, सूजन, पेट में जलन, ये सारी तकलीफे रहती हैं, ये आपके पेट में बहुत ज़दा गर्मी बढ़ गई है, तो खस-कस खाने से ये सारी प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है, ओमेगा-6 fatty acid और प्रोटीन इसमें बहुत ज़दा पाया जाता है, जो आपके बालों की बहुत अच्छे से रक्षा करता है, जो आपके बाल बहुत ज़दा ज़ड रहे हैं, आप नोटिस करेंगी कि आपके बालों का texture पहले से बहुत अच्छा हो गया है, आपके जहने पर समय से पहले बुडापन नहीं आएगा, आपकी तुच्छा की रंगत ही बदल जाएगी, खसकल में फाइबर बहुत जादा मात्रा में पाया जाता है, जो हमारी कब से हमें राहा दिलाता है, हमारे पाचन तंत्र को दुरूस बनाता है, हमारे मेटाबॉलिजम को फास्ट करता है, अगर आपको नीद ना आने की समस्या है, तो आप नोटिस करेंगे कि आपको इससे बहुत यच्छी नीद आने शुरू हो जाएगी, और स्पेशली यह आपके पुराने से पुराने गठिया को, आपके शरीट के जोडों के दर्द में आपको बहुत अराम देगा, आपका पेट इससे साफ हो जाता है, इलाइची में मगनीशियम, पोटेशियम बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, यह आपके शरीर के ब्लड सर्कूलेशन को बिलकुल बालेंस करके रखती है, आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखती है, और अगर आपको सांस की बिमारी है, तो अगर आप इसको इलाइची का सेवन करेंगे, चबा चबा कर खाएंगे, तो आप नोटिस करेंगे, इससे अपके फेफडे, बिल्ड अच्छे से काम कर पाएंगे, आपको अस्तमा कभी नहीं होगा, इलाइची में एंटियोक्सिंट बहुत ज़ादा मातरा में होता है, जो शरीर में इंसुलीन के लेवल को कम करता है, जिससे की आपका जो डाइबटीज है, वो कभी भी बढ़ेगा नहीं, और अगर आपको बहुत ज़्यादा diabetes है, काफी मात्रा में रहता है, आपके शरीर में diabetes बहुत ज़्यादा बढ़ा रहता है, तो वो भी control आना start हो जाएगा हरी इलाइची के तैसीर होती है, थोड़ी गरम होती है, लेकिन हम यहाँ पे एक normal quantity ले रहे हैं, तो आप इसका सेवन गर्मियों में जरूर कर सकते हैं, यह आपको सर्दी खांसी से बचाता है, कंजेशन से बचाता है, आपकी छाती को बिल्कुल साफ रखता है, अगर आपको ulcer की समस्या है, तो वो भी से दूर हो जाएगी, आपको फ्यूचर में कभी भी gastric problem, यानि जापको बहुत अदा acidy वनती है, वो नहीं होगी, और साथ में कभी भी आपको ulcer नहीं होगा, बहुत सारी लोगों के मुँँ में से बदबू आती है, दुरगंद आती है, या दा हो जाएगा, आपके ये अंदर से सारे waste oxygen को निकालती है, इसके साथ साथ या जोडों में दर्थ, सूजन या जो आपके शरी में वात का प्रभाव बढ़ बढ़ गया है, उसको कम करती है, जिससे आप नोटिस करेंगे कि आप पहले के मुताबिक अच्छे से चल पा रहे है हैं, उड़ पा रहे हैं, बैट पा रहे हैं, और साथ में ये आपके मुतापे को भी कंट्रोल करती है, आपके शरी में जो जमा हुआ फैट है, उसको पिगलाने का काम करती है, तो ये बहुत ही जादा effective है, अब इसमें हम एड़ करेंगे अपना fourth ingredient, जो है धागे वाली मिश जाएगे, थोड़ी से आप इसमें बहुआट करिए, इन सब को अच्छे से बॉयल करिए, बॉयल करके इतना काल लीजए, जैसे खीर जैसे बन जाती है, वैसे बन जाए और आपने इसका एक दिन छोड़ के सेवन करना है, जैसे आपने मंडे को सेवन करा तो टूजड़ का गाफ रखें, फिर वेडनेस डे करें, ऐसे हफते में तीन दिन इसका सेवन करें, एक दिन के गाप दे कर, अपने बच्चों को भी सेवन करवाए, लेकिन बच्चों को दस मखाने की कॉंटिटी के जगा आप दो तीन मखाने दे दें, इलाइची में आप बिल्कु थोड़ तो आज से इसका सेवन करें और फिर देखें कि अगर आप बेट पर भी पड़े होंगे, आप से विलकुल हिला भी नहीं जाता होगा, तो भी आपकी हड़ी अगदम स्ट्रॉंग हो जाएंगी अंदर से, आपके शरीर में से आपकी बॉड़ी में जो कट-कट के आवाज आती कि अगर आपकी हो जाएंग अगर को किई हो में जाएंगा गर आता है क्या है?